Hello Dosto, आज की कहानी है charvaha balak और bhediya। एक चरवाहा लड़का अपने भेड़ों के झुंड को जंगल में चराने ले जाता था और एक बार बोर होकर उसने सोचा कि क्यों ना एक खेल खेले। इसी सोच से वे जोर जोर से चिल्लाने लगा, bhediya आया, bhediya आया, bhediya भेड़ के बच्चे को ले जा रहा है। खेतों में काम कर रहे किसान भागते भागते उसके पास आए। किसान ने आते ही पूछा, किधर है bhediya? लड़के ने हंसते हंसते बोला, कोई bhediya नहीं था, मैं तो बोर हो गया था, इसलिए सोचा कि आप लोगों को बुला लूं। किसान बहुत गुस्सा हुए और उसको डांटा और फिर वह वापस खेत में चले गए। ऐसा ही उस लड़के ने चार पांच बार और किया और हर बार किसान आते थे, लेकिन हर बार वह लड़का मजाक कर रहा होता था। एक बार सचमुच में bhediya उसके सामने आ गया और जल्द से वह लड़का पेड़ पे चढ़ के अपनी जान बचा लेता है। हर बार की तरह इस बार भी वह लड़का bhediya कहकर चिल्लाया, लेकिन किसानों को लगा कि इस बार भी मजाक कर रहा है और कोई भी नहीं पहुंचा। इसी बीच bhediya ने एक भेड़ के बच्चे को उठाकर लेता चला गया। कहानी से सीख, झूठ बोलने से विश्वास टूट जाता है, फिर सच बोलने पर भी कोई भरोसा नहीं करता। आपका दिन शुभ रहे।